हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे esic स्टेनोग्राफर की जो भर्ती आई थी उसके exam के बारे में, और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने ली है। काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो है आपके मन में होंगे, ये सारे क्वेश्चंस, ठीक है। तो एक एक करके यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे सभी क्वेश्चंस पर। दूसरी बात कि मैं काफ़ी दिन के बाद जो है वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि जो है मैं कोविड जो है हो चुका था मुझे। मैं जॉब करता हूँ तो यहाँ पर ड्यूटी जो है डेली आना पड़ता है, तो उस वजह से यहाँ पर जो है कोविड मुझे हो गया था। फिर मैं छुट्टी में था, ट्रीटमेंट चल रहा था, तो अब मैं बिल्कुल सही हूँ, ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है। तो अब मैं आपको वीडियोस के थ्रू अपडेट देता रहूँगा, आपके exam से रिलेटेड जो भी चीज़ें होगी, आने वाले टाइम में जो भी भर्ती आएंगी उसके रिलेटेड मैं वीडियो आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा, ठीक है। तो चलिए आते हैं अपनी टॉपिक पर। देखिए, स्टेनोग्राफर की अगर आपने जो है फॉर्म भरा है, और इसके साथ साथ चाहे आप udc का भरा हो या फिर mts का भरा हो, उन तीनों के लिए ये वीडियो आपके लिए जो है इम्पोर्टेंट है। सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। बस इस स्टेनोग्राफर का थोड़ा सा सिलेबस अलग है, तो यहाँ पर मैं स्टेनोग्राफर के हिसाब से जो है आपको चीज़ें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, देखिए अपॉर्चुनिटी की बात करें कि इसमें देखिए अड़तीस सौ प्लस वैकेंसी है, तो अड़तीस सौ प्लस वैकेंसी बहुत होती है, काफ़ी होती है, ठीक है। अगर कोई तैयारी करने वाला स्टूडेंट है तो उसके लिए इतनी वैकेंसी बहुत है, आराम से नंबर लेकर के आ सकता है इन वैकेंसी में। लेकिन उसको मेहनत करनी पड़ेगी, अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा, तब जा कर के जो है अपनी सीट ले सकता है। देखिए हर कोई पढ़ता है, मैं ज़्यादा बड़ा लेक्चर नहीं दूंगा, बहुत चीज़ें हैं बताने के लिए तो इस टॉपिक पर कि हर कोई पढ़ता है, पढ़ने के लिए तो बहुत बच्चे पढ़ रहे हैं, कई लाख बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन सबका नंबर नहीं आता है, केवल उनका आता है जो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, जो अपना हंड्रेड परसेंट देता है, पढ़ाई के अलावा उसको कुछ और नहीं दिखाई देता, ठीक है। मतलब दिन रात वो पढ़ाई के बारे में सोचता है, पढ़ाई करता है, उसके अलावा कुछ नहीं सोचता। मतलब हर टाइम जो है पढ़ाई से रिलेटेड आपको चीज़ें दिखनी चाहिए आपके आगे, और फालतू की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो चलिए फ़िलहाल इस पर हम बात नहीं करेंगे। अपॉर्चुनिटी को लेकर के अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है एक पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो और इसमें ज़्यादा जो है कंपटीशन भी आपको इतना ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा, जो एसएससी लेवल का जो होता है उस उस टाइप से यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। दूसरी बात करते हैं exam का लेवल क्या रहेगा। exam का लेवल आईबीपीएस इसको कंडक्ट कराएगा, ठीक है। तो मन में डाउट होता है कि यार बैंकिंग वाले क्वेश्चंस आएंगे क्या? बैंकिंग वाले क्वेश्चंस नहीं आएंगे, एसएससी के लेवल के ही लगभग क्वेश्चन रहेंगे आपके, उतने ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आएंगे। हालांकि एसएससी से भी आपको आ, लेवल थोड़ा सा कम देखने को यहाँ पर मिलेगा आपको exam में, बहुत ज़्यादा लेवल नहीं रहेगा exam का। करंट अफेयर से रिलेटेड जो थोड़े से आ सकते हैं, बैंकिंग एरिया से रिलेटेड या जिस टाइप से बैंकिंग में पूछे जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर दो चार क्वेश्चन हो सकते हैं उस लेवल के, लेकिन उतना ज़्यादा टफ नहीं होगा, बहुत आराम से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। और क्वेश्चंस की मैं आपको बता दिया मैंने आपको कि बैंकिंग लेवल के क्वेश्चंस नहीं आएंगे। इसमें आपके चार सब्जेक्ट है, सॉरी स्टेनोग्राफर में आपके तीन है, इंग्लिश और रीजनिंग और जीएस। अभी हम यहाँ पर बात करेंगे इसके बारे में किस किस तरह से जो है क्वेश्चंस आएंगे। सिलेबस आप जानते हैं, स्टेनोग्राफर की अगर बात करें तो स्टेनोग्राफर में आपको इंग्लिश, रीजनिंग और जीएस, इसमें आपको सेक्शनल टाइम दिया गया है। इंग्लिश में सत्तर मिनट, रीजनिंग के लिए पैंतीस मिनट और पच्चीस मिनट जीएस के लिए। देखिए इंग्लिश के लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम है, काफ़ी टाइम है अगर आपने इंग्लिश अच्छे से कर रखी है। स्टेनोग्राफर से ज़्यादा जो esic_steno होता है उससे ज़्यादा आपको यहाँ पर टाइम मिल सकता है इंग्लिश में, ठीक है। सत्तर मिनट तो बहुत होती है esic_steno में, तो एक घंटा जो है लगभग निकाल पाते हैं बच्चे इंग्लिश के लिए। तो यहाँ पर आपको एक घंटा दस मिनट का टाइम मिल रहा है, तो बहुत अच्छा यहाँ पर टाइम आपको मिल रहा है। लेकिन आपको मेहनत करनी पड़ेगी थोड़ी सी रीजनिंग के टाइम में, रीजनिंग का टाइम मैनेजमेंट करना पड़ेगा अच्छे से, आपको जो है प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करो, डेली प्रैक्टिस सेट लगाओ रीजनिंग के, है ना। डेली जो है जहाँ पर आप वीक हो उसको पढ़ो अच्छे से, तो रीजनिंग में आप प्रैक्टिस करो, थर्टी फाइव मिनट आप कवर करो, ठीक है। मतलब इस तरह से प्रैक्टिस करो कि थर्टी फाइव मिनट में आप कवर कर लो अपनी चीज़ों को। और जीएस के लिए तो टाइम काफ़ी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी, तो टाइम की कोई वो कमी नहीं है। और एक बात और आपको बता दूं, यहाँ पर इंग्लिश, देखिए इंग्लिश में जो esic_steno की इंग्लिश पूछी जाती है उसमें आपको कंप्लीट इंग्लिश नहीं पूछी जाती है, उसमें कुछ टॉपिक छूट जाते हैं जैसे आपके स्पेलिंग मिस्टेक या वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, लेकिन यहाँ पर आपको हर टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो इसमें हर टॉपिक को आपको कवर करना पड़ेगा, ठीक है। इंग्लिश में ग्रामर, वोकैब, वोकैब में सारी चीज़ें, one word substitution, spelling correction, ठीक है, मतलब इस तरह सारे जो टॉपिक है वो आपको कवर करने पड़ेंगे। रीजनिंग में इसमें आपको पज़ल के क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं, तो पज़ल आप अच्छे से कर लेना, ठीक है। पज़ल जितने भी टाइप की पज़ल है, चाहे वो रैंकिंग वाली हो या सेटिंग वाली हो, मतलब जि, जिस तरह से भी पज़ल बनती है, ठीक है, तो वो आप कर लेना, उसको अच्छे से एक बार कर लेना, वहाँ इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। जीएस में आपको सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, और करंट अफेयर पर अच्छे से ध्यान देना है तो करंट अफेयर यहाँ पर आपको अच्छे से देखने को मिलेगा। तो करंट अफेयर पर ठीक से ध्यान देना है, बाकी सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं। exam date की अगर बात करें, देखिए exam date आईबीपीएस जो है ज़्यादा डिले नहीं करता है। फॉर्म भरे जा चुके हैं आपके पंद्रह फरवरी तक जो है फॉर्म भरे जा चुके हैं। तो लगभग ती, ढाई से तीन महीने के बाद exam करा लेता है, लगभग तीन महीने में आपका exam हो जाता है। अब इसके हिसाब से आपके पास लगभग समथिंग दो महीने का टाइम है, तो आप दो महीने के हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बनाओ, यानी अप्रैल में या फिर मई में आपका exam हो जाएगा। अप्रैल या मई में आपका exam हंड्रेड परसेंट होने के चांसेस है, हो जाएगा, ठीक है। तो अपने हिसाब से दो महीने का टारगेट आप बना करके चलिए, स्ट्रेटजी बनाओ दो महीने में, ठीक है। किस तरह से आपको पढ़ना है, कैसे अपने सब्जेक्ट को कवर करना है, किस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है। दूसरी बात ये कि आपको रीजनिंग की डेली जो है प्रैक्टिस करनी है, फिफ्टी क्वेश्चन डेली लगाओ आप रीजनिंग की, ठीक है, और उसको एनालिसिस करो। डेली भी नहीं तो कम से कम वीक में तीन से चार प्रैक्टिस सेट ज़रूर आपको लगाने हैं रीजनिंग की, ठीक है। उसी हिसाब से आप जीएस, इंग्लिश ये भी आप चीज़ें लगा सकते हो, ठीक है। डेली डेली बेसिस पे तो आपको रीजनिंग लगानी है, बाकी इंग्लिश के आप वीक में एक या दो ज़रूर लगाए, हंड्रेड क्वेश्चंस का सेट। और जीएस का आप डेली लगा सकते हो, दस मिनट में या पंद्रह मिनट में आप फिफ्टी क्वेश्चन आराम से लगा सकते हो, ठीक है। उसी हिसाब से अपनी तैयारी करना। और फुल स्ट्रैटेजी के बारे में जो है फिर कभी मैं आपको डिस्कस अगली वीडियो में बताऊंगा दो चार दिन में। बाकी फ़िलहाल आप अच्छे से प्रैक्टिस करो और रीजनिंग अच्छे से करो। थर्टी फाइव मिनट में आपको क्वेश्चंस करने हैं फिफ्टी। और udc और mts की अगर बात करें तो उसमें आपको अ, Hindi, English, sorry English, math, reasoning और जीके, यानी चार सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे। तो उसमें भी लेवल आपका ज़्यादा नहीं रहने वाला है, उसी हिसाब से एसएससी से ऊपर नहीं रहेगा, नीचे ही रह, रहने के चांसेस है, ठीक है। तो उस हिसाब से आप अपनी तैयारी करो, अच्छे से अपने सब्जेक्ट पर कमांड जो है बनाओ, और एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जॉब लेने की, तो अच्छे से तैयारी करो। और मिलते हैं अगली वीडियो में फिर ऐसे ही किसी टॉपिक के साथ, ठीक है। Thanks for watching this video.